कारगिल वार में अमेरिका ने हमें GPS देने से मना कर दिया इसलिए हमने अपना नाविक बनाया लेकिन अब एक और सर्प्राइज ने हमें हिला दिया है जब ऑपरेशन सिंदूर दोरान चाइना ने पाकिस्तान को लाइव सैटलाइट डेटा दिया तो हमें समझ आ गया कि हम कितने पीचे हैं लेकिन अब ये कहानी बदल रही है इंडिया हाज अन्यू वेपन अ फ्लीट ओफ फिफ्टी टू किलर सैटलाइट्स क्या ये इंडिया का फाइनल बॉस मोमेंट है? नमस्कार दोस्तों और स्वागत है आपका मिशन नभनेत्र में दोस्तों आज हम बात करेंगे उस मिशन की जो भारत की डिफेंस को स्काई से सिक्योर कर रहा है हम बात कर रहे हैं एक ऐसे मैसिफ प्रोग्राम की जिसके बाद इंडियन मिलिटरी की आँखें और कान 24-7 स्पेस में होंगे ये कोई साइन्स फिक्षन नहीं बलकि एक स्ट्रटीजिक मास्टर स्ट्रोग है जो हमारी बॉर्डर्ज, हमारे समुद्र और हमारे आसेट्स पर हर सेकंड नजर रखेगा तो सबसे पहले सवाल ये है इस मिशन की इतनी अर्जनसी क्यों है The answer lies in two major realities First, हमारे पास अभी कितने सैटलाइट्स है Currently, India has around 54 operational satellites इन में से कुछ military grade है जैसे Cartosite series, जो Earth Observation के लिए डिजाइन की गई थी और RISAT series, जो radar imaging capabilities देती है इन्होंने पहले civilian developmental needs और gradually military applications को भी सर्फ करना शुरू कर दिया ये धीरे-धीरे shift culminate हुआ जब इन्डिया ने अपने पहले truly dedicated military satellites launch किये GS87, जिसे रुकमिनी के नाम से जाना जाता है Indian Navy के लिए 2013 में launch हुआ और GS87A या Angry Bird इंडियन Air Force के लिए 2018 में ये launches एक clear और definitive transition को mark करते हैं जहां इंडिया ने military specific satellites develop करने start किये KatoSat और RISAT series जो ISR यानि intelligence, surveillance and reconnaissance का काम करते हैं लेकिन उनकी भी अपनी limitations है आज की टाइम में इंडिया के पास 13 से जादा ऐसे satellites हैं जो border areas की mapping और surveillance में capable हैं जिसमें से लगबग 10 actively strategic purposes के लिए use हो रहे हैं लेकिन officially सिर्फ 2 satellites को dedicated military satellites माना जाता है एक major policy enabler इस strategic shift के लिए था इंडिया का 2016 में missile technology control regime का हिस्सा बनना जिससे international constraints कुछ हद तक कम हुए और इंडिया ने अपने space और defense programs के integration में ज़ादा assertiveness दिखाया SBS phase 1 Officially 2001 में प्राइम मिनिस्टर अटल बिहारी वाचपई के tenure में स्टार्ट हुआ था इस foundational phase में 4 satellites launch किये गए इन में Cartosat और Rysat series के कुछ assets शामिल थे जो 1 meter resolution imagery प्रवाइड करते थे इन satellites से जो intelligence मिला वो 2001-2002 के इंडिया पाकिस्तान military stand-off के दौरान बहुत valuable साबित हुआ और space-based reconnaissance का strategic value सामने आया SBS phase 2 पहले phase की success के बाद phase 2 2013 में स्टार्ट हुआ इस phase में और 6 satellites deploy किये गए जिसमें Cartosat 2C, 2D, 3A, 3B के versions थे साथी Microsat 1 और Rysat 2A भी launch हुए इन satellites ने इंडिया की earth observation और radar imaging capacity को और भी enhance किया यही है हमारे military की सबसे बड़ी problem हमारे पास real-time high resolution coverage का gap है हमारे existing satellites हर 24 गंटे में सिर्फ एक या दो बार एक location पर नज़र डाल पाते हैं ऐसे में जब operation सिंदूर जैसा stand off हुआ तो हमारे adversaries को इसका फायदा मिला रिपोर्ट के मुताबिक चाइना ने पाकिस्तान को live satellite imagery प्रोवाइड की जिससे हमारी vulnerabilities exposed हुई इसी वज़ा से हमें कई बार foreign commercial firms पर rely करना पड़ता है जो एक major strategic risk है तो ये 52 ने satellites काम कैसे करेंगे इसमें multi-layered orbital architecture होगी जियो stationary satellites ये high altitude satellites एक fixed location पर focus रखेंगे low earth orbit satellites ये high speed satellites geosatellites की direction पर specific points की high resolution images लेंगे इन satellites में advanced sensors लगे हैं synthetic aperture radar SAR जो दिन हो या रात, बादल हो या बारिश हर weather में clear all weather imaging देगा thermal imaging TI से रात के अंधेरे में भी heat signatures detect किये जा सकते हैं और सबसे बड़ा game changer है on board AI ये AI system ना सिर्फ data process करेगा बलकि automatically threats identify करेगा और हमारे ground stations को live alerts भेजेगा space में ये race सिर्फ हमारी नहीं, ये global है जब हम इंडिया के 54 satellites की बात करते हैं तो US और China कहां खड़े हैं? China के पास इस वक्त 1000 से जादा satellites हैं जिसमें से 360 से जादा सिर्फ military ISR के लिए हैं उनका aim है एक kill mesh create करना जिससे हमारे satellites को jam या destroy किया जा सके और US, the US has a mind-boggling 4500 to 5000 active satellites in orbit more than 60% of all satellites in the world उनका budget और technology दोनों ही massive हैं हम अभी उनसे बहुत पीछे हैं और ये program इस gap को fill करने की पहली और सबसे important कोशिश है तो क्या इस mission में सब कुछ perfect है? बिल्कुल नहीं इसके कुछ demerits और challenges भी है The cost, 7000 करोर का budget एक बड़ा investment है Vulnerability, एक इतना बड़ा constellation एक ही time पर space में होने से ये हमारे adversaries के ASAT weapons के लिए एक high value target बन सकता है Technological gap, AI जैसे advanced systems को space के harsh environment में operate करना एक major engineering challenge है लेकिन ये challenges ही हमें और मजबूत बनाते है This program is our commitment to strategic autonomy and self-reliance अब हमारा goal सिर्फ border पर नज़र रखना नहीं बलकि space domain को secure करना है दोस्तों हमने बात की mission नब नेतर की जिससे हम space में surveillance करेंगे लेकिन अगर दुश्मन ने हमारे satellites पर ही हमला कर दिया तो उन्हें कौन बचाएगा अगले वीडियो में हम जानने वाले हैं इंडिया के anti-satellite weapons के बारे में कैसे इंडिया अपने satellites को बचाने के लिए directed energy weapons, lasers और EMP जैसे high-tech हथियार develop कर रहा है तो दोस्तों ये था mission नब नेतर का पूरा analysis हमने जाना कि इंडिया का space program कितनी तेजी से आगे बढ़ रहा है अब आप बताईए क्या आपको लगता है कि इस mission से इंडिया truly एक global space power बन पाएगा हमें नीचे comments में अपने विचार ज़रूर बताएं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और आप ऐसे ही defense and tech analysis देखना चाहते हैं तो like बटन दबाना ना भूलें और channel को subscribe करें आगे भी हम आपके लिए ऐसे ही informative videos लाते रहेंगे जैहन